इस वेरियो में हम लोग एक बहुती सुंदर सा प्राब्लम डिसकस करेंगे, प्राबलम क्या है सीधे देखते हैं, प्राबलम कहे रहा है कि स्क्वार रूत्स आफ 5-ірूत रूत आफ 5-राफ 10-लाफ 15-राफ 5-राफ 6 मैं यहां लिखा हूँ square roots जब हम लोग लिखते हैं ना जैसे square root of 9 तो इसका answer होता है positive 3 लेकिन जब मैं कहता हूँ square root or sqrt या square root पूरा लिखता हूँ इसका मतलब यह है कि हम positive 3 भी बोलेंगे और negative 3 भी बस ये बात आप समझ जाएं पहले 3 का square 9 होता और negative 3 का भी square 9 होता है that is square roots of 9 are positive 3 and negative 3 गर यह radical sign लगा देते हैं तो सिर्फ positive लेते हैं यह आप जानने अगर नहीं जानते हैं तो आगे बढ़ते हैं इसका मतलब दो roots आएंगे positive और negative यह बहुत ही different question है और different approach होगा इसका जैसा मैं approach यहां पर इस्तमाल करूँगा जिस approach के हिसाब से आगे बढ़ेंगे आपको लेगा यह आप कैसे समझे तो धीरे धीरे आप भी expert हो जाएंगे और आपको भी बात है समझ आ जाएंगी बस आप steps देखें वो समझ आ रहा है कि निए that is very important यहां पर जो फार्मूला इस्तमाल होगा वह हमारा x plus y plus z whole square क्या होगा x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x याप जानते हों है हम लोग यहां पर x के place में one ले लेंगे y के place में square root of a ले लेंगे और z के place में negative square root of b ले लेंगे इसका क्या होगा holy square ऐसा क्यूं कि यह square root कुछ नजर आ रहा है दो बार negative दिख रहा है किसी एक को अगर हम negative ले ले लेते हैं तो दो terms negative आ जाएंगी हमारे पास यही हमारा क्या है five minus square root of ten minus square root of fifteen plus square root of six ठीक है अगर हम square root इसका निकाले तो क्या होगा इसका positive negative दोनों होगा समझ पा रहा है square root of अगर यह निकाले इसका positive भी होगा और negative भी होगा ठीक है तो अगर यहां से हम देखें हमें निकालना है किसका square root किस किसका five minus square root of ten minus square root of fifteen plus square root of six यह क्या आएगा positive negative क्या one plus square root of a minus square root of b ठीक है तो इसको अगर solve करें तो हमारे पास क्या result निकल के आएगा आप यह सोचेंगे समझ आजागा जैसे मैं एक्स square is equal to nine तो क्या होगा x is equal to positive three भी होगा negative three भी होगा मतलब nine का square root होगा तो इसी तरह की कुछ बात है actually होगा one plus root a minus root b is equal to square root of positive negative जो भी आएगा तो यह इस पार आएगा तो वही हमारा result होगा मैं क्या कह रहा हूँ आप यह अगर समझ नहीं पाए you need not to worry actually क्या होगा one plus root a minus root b is equal to square root of इतना होगा इतना का square is equal to इतना अगर यह बात नहीं समझ आई तो पहले मैं यहीं समझा दे रहा हूँ बच्छो आपको हो सकता है आप confuse कर जाएं confusion बिलकुल नहीं होना चाहिए तो यहां क्या होगा one plus square root of a minus square root of b is equal to positive negative यह क्या होगा five minus root ten में square root आ जाएगा minus root fifteen plus root six जैसे यहाँ पे मैं लिखुछ इसक्वार इक्स स्क्वार इसक्वार इसक्वार इविल टु तो थ्री तो आफ क्या लिखंगे X is equal to positive negative is quarter three या root three is equal to positive negative x लिक सकते है न तो वही चीज़ यहां पर भी मैं कर रहा हूँ यहां से हमारे पास जो result आएगा square root of मतलब यहाँ पे तो अब यह लिखना सही नहीं होगा चुकि पॉजिटिव निगेटिव दोनों हम इस्तमाल कर रहे हैं तो यह हम लिखेंगे square root of five minus root ten minus root fifteen plus root six यह सारी बात में plus minus दोनों आएगा इसको समझाने के लिए कर रहा हूं one plus square root of a minus square अब अब यह जाने positive भी होगा ठीक है अगर positive होगा तो यहीं रह जाए आगा negative होगा तो plus के जगा माइस होगा प्लस के जगा माइस जगा माइस जगा मानेस जगा प्लस जगा बस इतना जाने इतनी बात तो आपको समझा गई कि यह result आएगा हमारा square root जब हम निकालेंगे तो इसको हम घेल देते हैं ठीक है अब क्या होगा इसको अगरम solve करें इस formula से x plus y plus z का holy square से तो one square हो गई plus root a का square plus negative root B का whole square a square x square plus y square plus z square plus 2xy plus 2x कितना हमारा 1 और y कितना है root a 2 into 1 into root a plus क्या होगा 2 into root a into negative root b 2 into root a into negative root b उसके बाद क्या होगा plus 2zx that is root b into 1 plus 2 into negative root b into 1 यह होगा हमारा is equal to यह होगा 5 minus root 10 minus root 15 plus root 6 ठीक है यहाँ पर मैंने ऐसे ही दिख दिया वही वाला उतर जाएगा तो 1 square 1 होगा root a A होगा negative का square positive होगा B होगा plus 2 root a minus 2 root a root b यह एक साथ भी लिख सकते हैं minus 2 root b is equal to कितना है 5 minus root 10 minus root 15 plus root 6 square root actually अब बताएगे square root में यह वाला यह वाला और यह वाला टर्म है इसको एक साथ ही कर देते हैं ठीक है अब क्या हो जाएगा यह बच्चो इसको धियान से देखे हैं बिना square root का कौन है बस 5 तो यहां पे अगर comparison करें equate करना होता है 1 plus a plus b क्या होगा 5 2 square root of a यहां पे positive वाला यहां पे बस तो 2 square root of a हमारे पास क्या आया square root of six ठीक है अब यहां पे हमारे पास आगिया अगर हम बी की बात करें इसमें छोटा वाला देखें तो यह रूटेन होता है और यहां पर निगेटिव है यहां पर निगेटिव है तो इसको अगर equate क्या जाट टू रूट भी किसके बराबर रूटेन के बराबर आप पुलिंगे सा कैसे सोच रहे है इसको वेरिफाई भी कर लेंगे हम लोग फिर यहां से टू स्क्वाइर रूट आफ एब इस इक्वैल टू यहां पे के रूट 15 तो हम पने एक्वेट कर दिया वन प्लस ए प्लस बी किसके बराबर बिना डू इसक्वैर डूट आफ फाजरी वाला स्कुयर इसके साथ अब बोलें इतू यहां मल्टिप्लाइड या नहीं यह तो नदर कर सकते ना फूर एक्वार इसकोई रूट तो करी सकते हैं न यूनी नोट तुभरी उसके बाद यहां पे स्क्वैर रूट है निकर टिप में यहां पे इसके साथ कर लिए यह तो फाई वाला होगी हमारा ठीक है इस तरह से आप समझ गये होंगे कि मैंने क्या किया अब देखिए इसको हम लोग वैरिफाई करने की कोशिश करते हैं कि ऐसा हमने कैसे सोचा आपको ज्यादा चिंता नहीं करनी है उस समझ आ जाएगा इत्ती आप उमीद रखें ठीक है अब बताये टू रूटे रूट सिक्स आया डैट इस स्कॉयर रूट ऑफ ए इस एक्वल टो क्या होगा स्कॉयर रूट ऑफ सिक्स डिवाइड बाई टू अगर ए निकाले तो सिक् कितना थ्यूट अगरू टेन क्वारा टू उनसी तरे यह केसे बी हमारा आएगा स्कॉयर रूट रूट इनीए हमारा होल स्क्वयर A आ गया और B आ गया, A आ गया 3 by 2 और B आ गया 5 by 2 और हमारे पास 1 प्लस A प्लस B कितना है, वेरिफाई कर लेते हैं, 1 प्लस A प्लस B, that is 1 प्लस A है 3 by 2, B है 5 by 2, 2 आ जाया गा, L C M, 2 प्लस 5, 3, 8, 8, 2, 10 by 2, कितना है 5, that is 1 प्लस A प्लस B, 5 आ रहे, that is, जो हमने सोचा था, वो स सही है, उसी तरह से 2 root A, B, 2 root A, B अंदर कर दिये, इसको, 4 A, B का square root, या मैंने 2 अंदर कर दिया, 4, 4 का square root करना पड़ेगा, एक इतना, 3 by 2, B कितना, 5 by 2, इसका square root, 2, 2, 2, 4 खतना, 5, 3, 2, 15, देखिए, 4 A, B का square root, कितना, root 15, बिल्कुल सही है, इसका मतब जो हमने सोचा, जो की question को दिया है, ठीक है, समझा गिया, चले, बहुत बढ़े है, तो सीधे हम answer की तरफ चलते हैं, क्या answer हो जाएगा, यही तो हमारे पास है, के square root of 5 minus root 10 minus root 15 plus root 6 is equal to plus minus, है ना, positive negative 2 होगा, 1 plus square root of A, एक इतना, 3 by 2, या पूट कर दे रहे, 3 by 2, यहा हो जाएगा, मारा, minus B कितना ह हो गया, 5 by 2, अल्यूट इमने वेरिफाइकर, this is the correct answer, okay, अगर radical form में होता, square root, तो सिर्फ positive आला लेते है, अप कौन सा positive हो का, वो हम को देखना पड़े का फिर, है ने, तो उसमें हम अभी नहीं जा रहे, बस यह answer आप याद रहे, this is the correct answer, positive, negative 1 plus square root of 3 by 2 minus square root of 5 by 2, I think आपको सम आया होगा, मिलते हैं फिर इसी तरह की interesting problem को लेकर next video में, thank you very much